हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हैशटैग सक्सेस विद दीपक में। आज हम आपके लिए Ncc मॉडल प्रश्न पत्र एक लेकर आए हैं। यानी अगर आपने अभी तक Ncc ए, बी या सी सर्टिफिकेट का एग्ज़ाम नहीं दिया है या फिर इनमें से कोई सा एग्ज़ाम दे दिया है और कोई नहीं दिया है तो आपके लिए वीडियो बहुत ही लाभदायक है। यानी आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद कि किस तरीके से Ncc के एग्ज़ाम्स में हमसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और कहाँ-कहाँ से पूछे जाते हैं। और एक बात और कि Ncc का जो QUESTION PAPER है वो पूरा इंग्लिश में आता है, लेकिन उसका आंसर आप हिंदी में भी दे सकते हो और इंग्लिश में भी दे सकते हो और व्हाट्सअप लैंग्वेज भी यूज़ कर सकते हो। तो क्वेश्चंस को देखने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन के बटन को भी जरूर दबाएँ ताकि जैसे ही हम कोई नया वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए अब हम क्वेश्चंस को देखते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए हमसे जो है ड्रिल से पूछे गए हैं। तो इसका सबसे पहला प्रश्न क्या है, ड्रिल का उद्देश्य क्या है। जैसा कि यहाँ पर आपको आंसर भी दिख रहा होगा। सबसे पहला क्या है ड्रिल का उद्देश्य, आत्मविश्वास बढ़ाना, उसके बाद अनुशासन की भावना उत्पन्न करना और उसके बाद आचरण, चुस्ती फुर्ती, प्रतीति एवं शारीरिक बनाव में सुधार। एंड लास्ट क्या है, आदेशों के तत्काल एवं निर्विवाद आज्ञा पालन के गुण का विकास करना। तो ये सारे हमारे क्या है, ड्रिल का उद्देश्य। उसके बाद यहाँ पर रिक्त स्थान है और इसको जो है आपको भरना है। तो खुली लाइन चाल में डैश कदम लिए जाते हैं। तो कितने कदम लिए जाते हैं, डेढ़ कदम लिए जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आंसर। सेकंड है हमारा, आगे और पीछे केवल डैश कदम चलने की अनुमति होती है। तो कितने कदम चलने की अनुमति होती है, एक कदम चलने की अनुमति होती है। थर्ड क्या है हमारा, विश्राम की स्थिति में दोनों एड़ियों के बीच की दूरी डैश होती है। कितनी होती है, बारह इंच होती है। फोर्थ क्या है हमारा, परेड में डैश कदम के बाद थम किया जाता है। तो कितने कदम के बाद थम किया जाता है, पंद्रह कदम के बाद। फिफ्थ है हमारा, डबल मार्च में कदम की लंबाई डैश होती है। तो कितने इंच होती है, चालीस इंच होती है। आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। ये भी रिक्त स्थान है, तो चलिए इसे भरते हैं। फर्स्ट क्या है हमारा, आधा दाहिने मुड़ में स्क्वायर डैश डिग्री पर मुड़ता है। कितनी डिग्री पर मुड़ता है, पैंतालीस डिग्री पर मुड़ता है। सेकंड हमारा, तेज चल में दो कैडेट्स के बीच की दूरी डैश इंच होती है। कितनी होती है, फोर्टी फाइव इंच होती है। थर्ड है हमारा, दाहिने सज में स्क्वायर डैश इंच का एक कदम आगे बढ़ाती है। कितने इंच का एक कदम आगे बढ़ाती है, तो पंद्रह इंच का। फोर्थ है हमारा, सावधान की स्थिति में अंगूठे के बीच का कोण डैश डिग्री का होता है। कितने डिग्री का होता है, तीस डिग्री का होता है। एंड फिफ्थ क्या है हमारा, पीछे मुड़ में स्क्वायर डैश डिग्री पर मुड़ती है। कितने डिग्री पर मुड़ती है, वन एट्टी डिग्री पर मुड़ती है।
अब देखते हैं क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फोर में सलामी देते समय किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है? तो किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है, ये आपको यहाँ पर आंसर दिख ही रहा होगा। पहला क्या है, दाहिने हाथ को चुस्ती से गोलाई में घुमाते हुए मस्तक के पास लाएं। ध्यान रखें कि सभी उंगलियां परस्पर सीधी मिली हुई हो, हथेली पूरी खुली हो तथा उंगलियां कलाई और कोहनी एक सीधी रेखा में हो। तो ये चीज़ें जब आप प्रैक्टिकल करोगे तो आपको ये चीज़ सबसे अच्छे से समझ आएगा, क्योंकि ये प्रैक्टिकल ही है। सेकंड है, तर्जनी उंगली का सिरा दाहिने आँख की भौं के मध्य के निकट हो। एंड थर्ड है, हाथ को कुछ क्षण का निश्चित विराम दे। एंड लास्ट, हाथ को चुस्ती से सीधा नीचे गिराएं और सावधान की मुद्रा में आ जाएं। क्वेश्चन फाइव देखते हैं, राष्ट्रीय सैल्यूट किसे दिया जाता है? तो राष्ट्रीय सैल्यूट किसे दिया जाता है? राष्ट्रीय ध्वज को, भारत के राष्ट्रपति राष्ट्रपति को एंड राज्य राज्यों के राज्यपाल को। क्वेश्चन सिक्स है, सावधान की स्थिति में किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है? तो किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है इसे आप यहाँ देख सकते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं। सबसे पहला है, शरीर एकदम सीधा होना चाहिए, स्थिर और किंतु अकड़ा हुआ ना हो। दूसरा है, सिर ऊपर हो। तीसरा है, आंखें एकदम सामने सीधे देखते हुए और स्थिर हो। फोर्थ है, थो, थोड़ी सीधी खड़ी, गर्दन सीधी कॉलर को भरते हुए हो। एंड फिफ्थ है, कंधे कंधे जो है हमारे वो वर्गाकार और नीचे की ओर खींचे हुए हो। एंड सिक्स्थ है, सीना उठा हुआ हो। और सेवन है, दोनों हाथ शरीर के साथ पेट की सिलाई से पीछे सीधे सटे हो और कोहनी सीधी, उंगलियां आधी मुट्ठी बांधे हुए व अंगूठा सामने की ओर हो। एंड एट्थ है हमारा, घुटने सीधे हो और शरीर का वजन दोनों पाँव पर समान हो। और नाइन क्या है, दोनों एड़ी मिली हुई व पंजे परस्पर तीस डिग्री के कोण पर हो। ठीक, तो इस तरीके से हमने ड्रिल का देख लिया कि ड्रिल से सिक्स क्वेश्चंस पूछे गए हैं और इस तरीके से पूछे गए हैं। अब हम देखते हैं शस्त्र प्रशासन यानी शस्त्र प्रशिक्षण से यानी वेपन ट्रेनिंग से कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो इसका सबसे पहला क्वेश्चन आप देख सकते हो, राइफल से गोली चलाने की कार्यवाही का अनुक्रमण अनुक्रम लिखें। तो राइफल से आप जो गोली चलाते हो तो उसका हमें अनुक्रम लिखना है, यानी स्टेप बाय स्टेप कौन कैसे चलाते हैं तो वो लिखना है। तो सबसे पहले जो होना चाहिए वो लक्ष्य की स्थिति, उसके बाद श्वास नियंत्रण, उसके बाद गोली चलाना एंड then अनुगमन। तो आइए लक्ष्य की स्थिति देखते हैं। लक्ष्य की स्थिति में लक्ष्य के निशाने पर आने पर ट्रिगर ट्रिगर पर प्रथम दबाव डालें और श्वास नियंत्रण पर लक्ष्य पर निशाना लगाने से पहले श्वास को यानी सांस को काबू में करना चाहिए। जब फोरसाइट लक्ष्य पर आ जाए तो सांस धीरे धीरे छोड़ना चाहिए। उसके बाद गोली चलाते हैं। तो इस इसमें सही निशाना लक्ष्य पर आते ही ट्रिगर पर दूसरा दबाव डालना चाहिए। गोली चलाने के एक या दो सेकंड तक उंगली और सिर को यथावत बिना हिलाए रखना चाहिए। और लास्ट क्या हमारा होगा? अनुगमन। जब तक गोली बैरल से बाहर न निकले तब तक निशाना और पकड़ बनाए रखना चाहिए। गोली के लक्ष्य पर लगने तक इसी प्रकार उसका अनुगमन करना चाहिए। देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट क्या है। तो क्वेश्चन नंबर एट है, लक्ष्य निर्धारण के नियम क्या है? तो लक्ष्य पर दृष्टि केंद्रित करें जिससे कि आँख के रेटिना पर उसका एक स्पष्ट चित्र बन सके और आप लक्ष्य का केंद्र पा सकें। इसके बाद आंखें फोरसाइट पर केंद्रित करें। सेकंड है, राइफल को सही ढंग से पकड़ें और सीधे रखें। और उसके बाद है, बाईं आंख बंद करें और फोरसाइट पर दृष्टि केंद्रित करें। एंड फोर्थ है, बैक साइड यू से फोरसाइट को देखें, यह इसके मध्य में दिखाई देनी चाहिए और फोरसाइट की नोक मध्य एवं यू की भुजाओं के स्तर पर सीधी करनी चाहिए। तो इस तरीके से हमने लक्ष्य के निर्धारण के नियम क्या है इसको देख लिया है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, एक अच्छे निशानेबाज के क्या गुण हैं? तो क्या गुण है? सबसे पहला तो उसका एक अच्छा निशाना बांधना आना चाहिए उसको। दूसरा है उसकी पकड़ जो है वो राइफल पर मजबूत होनी चाहिए। और तीसरा क्या है, एक अच्छा ट्रिगर प्रचालन करना चाहिए। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, राइफल को लोड करना और मैगजीन को चार्ज करना, इन दोनों बातों में क्या अंतर है? तो क्या अंतर है, जब राइफल के चैम्बर में राउंड होता है तो यह स्थिति राइफल के लोड होने की होती है, और जब जब राउंड मैगजीन में होता है तो यह स्थिति मैगजीन के चार्ज होने की होती है। तो हमने क्वेश्चन नंबर टेन देख लिया। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, ये भी हमारा रिक्त स्थान है, तो चलिए इसे भरते हैं। सबसे पहला क्या है, राइफल की सफाई के लिए फ्लालेन का आकार डैश होता है, तो कितना होता है, four inch into two inch. Second है seven point six two M M S L R की मैगजीन की क्षमता डैश राउंड होती है, तो कितनी होती है, ट्वेंटी राउंड होती है। थर्ड है हमारा seven point six two M M S L R के ट्रिगर पर डैश दबाव डाले जाते हैं, तो कितने दबाव डाले जाते हैं, दो दबाव डाले जाते हैं। फोर्थ है हमारा seven point six two M M S L R की केवल मैगजीन का वजन डैश औंस होता है, तो कितना होता है, नौ औंस होता है। फिफ्थ है हमारा seven point six two M M S L R की तीव्र फायरिंग की क्षमता डैश राउंड प्रति मिनट होती है, तो कितनी होती है, सिक्सटी होती है। अब देखते हैं question number twelve, seven point six two S L R के मुख्य भाग कौन कौन से हैं, तो कौन कौन से हैं, बट है, पिस्टल ग्रिप है, ट्रिगर गार्ड है, ट्रिगर है, मैगजीन है, हैंड गार्ड है, कैरिंग हैंडल है, बैरल है, गैस प्लग है, फोरसाइट है, पिस्टन है, ब्रिच ब्लॉक है, बैक साइट है और इंजेक्शन स्लॉट है और बॉडी कवर है। तो इस तरीके से हमने एस एल आर के मुख्य seven point six two S L R के मुख्य भाग देख लिए।
क्वेश्चन थर्टीन है हमारा सत्य अथवा असत्य लिखें। तो फर्स्ट है seven point six two M M L M G पाँच ग्रुपों में खोली जा सकती है। तो ये सत्य है या असत्य है? तो ये क्या है? सत्य है। सेकंड है हमारा seven point six two M M S L R में छः खांचे होते हैं, तो ये भी हमारा सत्य है। थर्ड है zero point two two inch rifle की मैगजीन की क्षमता टेन राउंड की होती है, तो ये क्या है? असत्य है। फोर्थ है हमारा zero point two two inch rifle का calibre zero point two two M M होता है, तो ये भी असत्य है। फिफ्थ एंड लास्ट है हमारा zero point two two inch rifle की कारगर रेंज ट्वेंटी फाइव गज होती है, तो ये क्या है? ये सत्य है। आइए अब हम देखते हैं राष्ट्रीय अखंडता से हमारे कितने क्वेश्चन बनते हैं। तो इसका सबसे पहला प्रश्न क्या है? भारत के वर्तमान राष्ट्रीय उद्देश्य क्या है? तो क्या है? सबसे पहला है परमाणु बिजली के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता। दूसरा है कृषि एवं उद्योगों के लिए विश्वसनीय बिजली आपूर्ति की उपलब्धता। तीसरा है विश्व बाजारों के लिए माल का उत्पादन। फोर्थ है हमारा सार्वजनिक और निजी क्षेत्र में विकास का संतुलन। लास्ट है हमारा गांव का आधुनिकीकरण, सड़कों से जोड़ना और विद्युतीकरण। क्वेश्चन फिफ्टीन देख लेते हैं। देश के विकास के लिए राष्ट्रीय अखंडता क्यों आवश्यक है? तो इसे देखते हैं। देश के विकास के लिए राष्ट्रीय अखंडता निम्न कारणों से आवश्यक है। सबसे पहला क्या है? देश की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता को बनाए रखने के लिए। दूसरा है देश में शांति और सौहार्द बनाए रखने के लिए। तीसरा है देश के विकास और प्रगति के लिए। चौथा है गरीबी और निरक्षरता के उन्मूलन के लिए। फिफ्थ है हमारा आंतरिक सुरक्षा और कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए। सिक्स्थ है हमारा संस्कृति एवं धर्म के विकास के लिए। सेवन है हमारा आर्थिक एवं औद्योगिक प्रगति के लिए। एट्थ है हमारा विदेशी निवेश को आकर्षित करने और निर्यात को बढ़ावा देने के लिए। नाइन है हमारा तकनीकी ज्ञान और सांस्कृतिक आदान प्रदान के लिए। टेन है हमारा राष्ट्रीय की गरिमा और आत्मसम्मान बनाए रखने के लिए। इलेवन है हमारा समाज सुधार एवं लोक कल्याण के लिए। एंड लास्ट है हमारा विदेशी संबंधों को प्रगाढ़ बनाने और विश्व के देशों के बीच बेहतर स्थान पाने के लिए। तो इस तरीके से हमने देखा कि देश के विकास के लिए राष्ट्रीय अखंडता क्यों आवश्यक है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। इसमें फिर से हमारा आ गया सत्य अथवा असत्य हमें बताना है। तो पहला क्या है? सुलह ए कुल की नीति अकबर द्वारा अपनाई गई थी, ये सत्य है या असत्य है? तो ये क्या है? सत्य है। उसके बाद है नए देवताओं का प्रभाव और पूजा अर्चना के नए तरीके द्रविड़ों द्वारा भारत में लाए गए, तो ये क्या है? असत्य है। थर्ड है हमारा अंग्रेजों ने भारत में फूट डालो माल बनाओ की नीति अपनाई थी, तो ये भी क्या है? ये असत्य है। ठीक, तो ये जो नीति है क्या थी? फूट डालो राज करो की नीति थी।
फोर्थ हमारा यीशु मसीह का जन्म चार ईसा पूर्व में हुआ था, तो ये क्या है? असत्य है। फिफ्थ हमारा गौतम बुद्ध भारतीय राजा शुद्धोधन के पुत्र थे, ये सत्य है या असत्य है? तो ये क्या है? ये सत्य है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं, युवा किन सामाजिक बुराइयों के लिए नहीं बोलकर व्यक्तिगत स्तर पर राष्ट्र निर्माण में सहयोग दे सकते हैं? तो वो कौन कौन से हैं देखते हैं। सबसे पहले क्या है? नशीली दवाओं का, दवाओं का प्रयोग। सेकंड है दहेज मांगना। थर्ड है अवैध यौन संबंध रखना। फोर्थ है असामाजिक गतिविधियों में संलिप्तता। फिफ्थ है हमारा वंचितों का शोषण करना। सिक्स्थ है बाल श्रम करवाना। सेवन है परीक्षा प्रतियोगिता आदि में अनुचित साधनों का प्रयोग। एंड लास्ट है हमारा रिश्वत लेना अथवा देना। तो इन सबको जो है युवाओं को क्या बोलना चाहिए? नहीं बोलना चाहिए। इसी से जो है वो राष्ट्रीय निर्माण में अपना सहयोग दे सकेंगे। क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर एटीन से जो है नेतृत्व से पूछा जा रहा है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन क्या है? नेतृत्व क्षमता के मुख्य लक्षण कौन-कौन से हैं? तो कौन-कौन से हैं मुख्य लक्षण? सजगता, सुव्यवहार, साहस, निर्णायकता, विश्वसनीयता, सहनशीलता, पहल करना, ईमानदारी, विवेकशीलता, न्यायप्रियता, ज्ञानोन्मुख, निष्ठा भाव, विनोदप्रियता, युक्तिपूर्णता और निस्वार्थ भाव। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, एक अच्छे व सफल नेता के महत्वपूर्ण गुण कौन-कौन से हैं? तो कौन-कौन से हैं? सबसे पहला है सच्चाई। सच्चाई यानी झूठ न बोलना, चोरी न करना आदि। दूसरा है ईमानदारी यानी सुचिता। तीसरा है पवित्रता यानी निष्कपटता और विचारों व कार्यों में निर्विकार भाव। फोर्थ है अनुशासन, नियमों व मानदंडों का स्वतः पालन। फिफ्थ है निस्वार्थता यानी निजी स्वार्थ व आत्मकेंद्रीयता की भावना से दूर बलिदानी। सिक्स्थ है निष्ठता, निष्ठा। सेवन है निष्पक्षता। एट्थ है समानता। नाइन्थ है विश्वास और टेन है सहायता और इलेवन है सम्मान करना। तो ये सारे जो है एक सफल और एक अच्छे नेता के महत्वपूर्ण गुण हैं। क्वेश्चन ट्वेंटी है, धारणा क्या है? तो धारणा क्या है? धारणा चुनने अथवा छानने की, छांटने की एक प्रक्रिया है जो हमें अप्रसा-, अप्रासंगिक अथवा विघटनकारी जानकारी से बचाती है। ठीक, ये क्वेश्चन है twenty. Question number twenty one है, एक नेता कौन होता है? तो एक नेता वह व्यक्ति होता है जो लक्ष्य की प्राप्ति के लिए अन्य लोगों और संसाधनों को प्रभावित कर सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या है? नेता कितने प्रकार के होते हैं? तो कितने प्रकार के होते हैं? पहला तो है जन्मजात, दूसरा है प्रशिक्षित नेता और तीसरा है अंगीकृत, यानी तीन प्रकार के होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, कर्तव्य की क्या परिभाषा है? तो क्या परिभाषा है? कर्तव्य को नैतिक अथवा विधिक दायित्वों और एक बाध्यकारी शक्ति के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, जो अपने वरिष्ठ जनों, सहयोगियों और अधीनस्थों के प्रति उचित एवं उत्तम व्यवहार करने के लिए प्रेरित करते हैं।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, एक अच्छे नागरिक के क्या कर्तव्य होते हैं? तो क्या कर्तव्य होते हैं? सबसे पहला तो है देश के प्रति निष्ठावान होना व सभी नियमों का पालन करना। दूसरा है देशभक्त होना और देश की स्वतंत्रता कायम रखना। तीसरा है निस्वार्थ सेवा भाव रखना। फोर्थ है कर्तव्य की भावना रखना। फिफ्थ है सरकारी संपत्ति की देखभाल व रक्षा करना। सिक्स है चरित्र उच्च रक्षा। और लास्ट है हमारा अपने अधिकारों के साथ साथ अन्य नागरिकों के अधिकारों का भी सम्मान करना। तो ये सारे क्या एक अच्छे नागरिक के गुण। आइए अब देखते हैं कि आपदा प्रबंधन से हमसे किस कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला क्या है कि आपदा क्या होती है? तो आपदा क्या होती है? आपदा से तात्पर्य किसी भी प्राकृतिक अथवा मानव रचित दुर्घटना से है। किससे? एक तो प्राकृतिक है, दूसरा मानव से। ठीक, इनसे जो दुर्घटना कायम होती है उससे है, जो किसी क्षेत्र में अपार दुख दर्द उत्पन्न कर देती है और जिससे निपटने के लिए स्थानीय संसाधन पर्याप्त नहीं होते हैं। बाढ़, सुनामी, भूकंप आदि इस प्रकार की आपदाएं हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स क्या है? प्राकृतिक आपदाओं के विषय में संक्षेप में लिखिए। तो संक्षेप में आप देख सकते हैं यहाँ पर प्राकृतिक आपदाएं जो है तीन प्रकार की होती है। पहला वायु संबंधी, दूसरा है जल संबंधी और तीसरा है भूमि संबंध भूमि संबंधी। तो वायु संबंधी कौन कौन सी आपदाएं हैं? प्राकृतिक आपदाएं तूफान है, चक्रवात है, बवंडर आदि। जल संबंधी बाढ़, अकाल, बादल फटना, बारिश, भारी बारिश, सुनामी आदि। और भूमि संबंधी कौन कौन सी प्राकृतिक आपदाएं हैं? तो वो है भूकंप, हिम हिम्स हिमस्खलन, भूस्खलन और ज्वालामुखी फटना आदि। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, मानव रचित आपदाओं के विषय में संक्षेप में लिखिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मानव रचित जो आपदाएं हैं वो यहाँ पर दे रखी हैं। सबसे पहला है यातायात दुर्घटना, जो कि यहाँ पर एग्जाम्पल आप देख सकते हो। दूसरा है औद्योगिक दुर्घटना, तीसरा है आग लगना, चौथा है वनों वनों को आग वनों की आग लगना, फिफ्थ है हमारा संदूषण विषाक्तता और सेवन सिक्स है हमारा आतंकवादी गतिविधियाँ, सेवेंथ है पारिस्थितिकी संबंधी और एट्थ है युद्ध संबंधी। तो यहाँ पर आप ये सारे एग्जाम्पल देख सकते हो। तो इस तरीके से आज के लिए यहीं पर बाकी जो क्वेश्चंस बचते हैं उसको हम मॉडल प्रश्न पत्र एक के सेकंड पार्ट में देखेंगे। तो ये पार्ट उसका फर्स्ट है। तो बाकी मिलते हैं नए नए पार्ट में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें और वीडियो में अगर कोई कमी हो तो कमेंट करके बताएं ताकि नेक्स्ट वीडियो में हम उसका सुधार कर सकें। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।